बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का H.A.L. टिर्की जी के चैनल पर तो हम चर्चा करेंगे परवत यानि की माउंटेन से सम्मंदित महत्यपूर्ण और परिच्छा पयोगी प्रशन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को तुरंट सब्सक्राइब करें क्योंकि इसके नेस्ट वीडियो में या आने वाले जो वीडियोज हैं उसमें महत्यपूर्ण वीडियोज या परिच्छा पयोगी प्रशनों पर हम चर्चा करेंगे बहुत ही अच्छे अच्छे ट्रिक्स आने वाले हैं तो आप तुरंट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और जादा से जादा लोगों में सेयर करें अच्छा लगे तो कमेंट्स करके बताइए खराब लगे तब भी कमेंट्स करके बताइए आईए चर्चा करते हैं परवत के बारे में देखें उत्पत्ती के आधार पर परवत चार परकार के होते हैं तो उत्पत्ती के आधार पर परवतों को कुल कितने स्रेडियों में बाटा गया है तो उत्पत्ति की आधार पर परवतों को कुल चार स्रेडियों में बाटा गया है जिसमें पहला है ब्लॉक परवत यानि कि ब्लॉक माउंटेन आए इसके बारे में समझें ब्लॉक परवत का निर्मार कैसे होता है देखे जब चटानों में इस्थित भरंस के कारण मद्ध भा उचे उठे परतीत होते हैं तो ऐसे परवत को ब्लॉक परवत कहते हैं तथा वीच में धसे हुए भाग को रिफ्ट घाटी कहते हैं तो आप समझ गये होंगे कि ब्लॉक परवत किसे कहते हैं जब चटानों में इस्थित भरंस के कारण मद्ध भाग नीचे धस जाता है और अगल बगल के भाग उचे उठे परतीत होते हैं तो उसी उचे उठे परतीत होने वाले पार्ट को ब्लॉक परवत कहते हैं तथा जो बीच में धसे हुए पार्ट होते हैं उनको रिफ्ट घाटी कहते हैं तो आप एभी बता सकते हैं कि रिफ्ट घाटी किसे कहते हैं अब यह जान लेते हैं, समझ लेते हैं कि block परवत के अंतरगत कौन-कौन से परवत आते हैं जी हाँ परffeeछा में पूछा जाता है कि block परवत का उधारन है खर्वन खर्वाबत तो आगे इसको trick के मातनी से याद करें black jeans salt में गिर गया अगर ये ट्रीक आप याद कर लेते हैं तो ब्लॉक परवत के अंतरगत आने वाले सभी परवत इसी में सामिल है ब्लैक जिन्स साल्ट में गिर गया ब्लैक से समझना है ब्लैक फॉरेस्ट परवत ये जर्मनी में है तो Black Forest परवत कहां पर है किस देश में जर्मनी में है Black Forest परवत ये Block परवत के अंतरगत आता है जिन्स से समझना है Was Gens Was Gens परवत ये किस देश में है ये फ्रांस में है अब ये परवत किस परवत का उधारण है तो ये है Block परवत का उधारण Salt में गिर गया देखे साल्ट रेज ये परवत का नाम है और ये परवत पाकिस्तान में है तो ये परवत किस परकार की परवत का उधारण है ये ब्लॉक परवत का उधारण है और भी आगे बढ़ें जी हाँ आउसिस्ट परवत किसे कहते हैं आए इसको समझें आउसिस्ट परवत किसे कहते ह ये परवत चटानों के अपर्दन से निर्मित होते हैं तो कौन सा ऐसा परवत है जो चटानों के अपर्दन से बनता है उसे बोलते हैं आउसिस्ट परवत आउसिस्ट परवत के अंतरगत आने वाले कौन कौन से परवत है आईए इसको ट्रिक से याद करें ट्रिक है विसनी पारा सी गैस, क्या बोलना है, विसनी पारा सी गैस, वी से हो जाएगा विंध्याचल परवत, ये भारत में है, तो ये जो विंध्याचल परवत है, ये आउसिस्ट परवत के अंतर गताएगा, सा से हो जाएगा सतकुडा, ये आउसिस्ट परवत के अंतर गत यह भी आउसिस्ट परवत के उधारण है इसके अलावा सी से हो जाएगा सियरा परवत यह इस्पेन में पढ़ता है और यह आउसिस्ट परवत के उधारण है गैसे हो जाएगा गैसा यो मोटे यह अमेरिका के अंतरगत आने वाला परवत है और यह आउसिस्ट परवत के अंत को भी समझते हैं एको मिलेटेट माउंटेन संचित परवत किसे कहते हैं भू पटल पर मिट्टी बालू कंकर पत्थर लावा के एक अस्थान पर जमा होते रहने के कारण बनने परवत रेगिस्तान में बनने वाले बालू के इस्तूप इसी स्रेडी में आते हैं तो मिट्टी बालू कंकर पत्थर लावा के एक अस्थान पर जम्या होते रहने के कारण जो बनने वाला परवत है वो किस परवत के अंतरगत आता है वो आता है संचित परवत के अंतरगत रे accumulated mountain के अंतरगत आते हैं, अब हम बात करते हैं, चौथे वलित परवत की, जी हाँ, चौथा परवत कौन सा है, वलित परवत, अब तक हम तीन परवतों के बारे में चर्चा कर चुके हैं, तो आईए हागे पढ़े हैं, वलित परवत, यानि फोल्ड mountain किसे कहते हैं, और इसके अ मुढ जाने से बनते हैं, तो कौन सा परवत, चटानों के मुढ जाने से बनता है, वलित परवत, यानि फोल्ड mountain, और इसे लहरदार परवत भी कहते हैं, वलित परवत को और किस नाम से जाना जाता है, लहरदार परवत जिन पर असंख अपनतियां और अभी नतियां होती है इसके अंतरगत यानि वलिद परवत के अंतरगत आने वाले कौन-कौन से परवत हैं आई इसको ट्रिक से याद करें कि कौन-कौन सा परवत वलिद परवत का उधारण है ट्रिक कैसे याद करना है आहिरा क्या लिखा हुआ है आहिरा यू ये जाएगा ये है ट्रिक ऐसे बोलना है आहिरा यू ये जाएगा बड़ा आ से जाएगा आलपस ये परवत है और ये जो आलपस परवत है ये वलिद परवत का उधारण है और हिसे हो जाएगा हिमाले हिमाले परवत किस परवत के अंतर गता आएगा वलित परवत के अंतर गताएगा और रा से जाएगा रौकीज ये भी वलित परवत के अंतर गताएगा यू से हो जाएगा यूराल ये भी वलित परवत के अंतर गताएगा ये से हो जाएगा एंडीज यानि ये भी वलित परवत के अंतर गताएगा यानि इन परवतो का निर्मार चटानों के मुड़ जाने से होता है उसे ही क्या कहते हैं वलित परवत कहते हैं और भी परवत से संबंदित कुछ महत्यपूर्ण रोचक जानकारिया इनको भी जान लेना बहुत जरूरी है जी हाँ भारत की देखें नोट में क्या है भारत का आरा वली परवत वि आरत का कौन सा परवत है जो विश्व के सबसे पुराने वलित परवतों में गिना जाता है आरा वली परवत और इसकी सबसे उची चोटी यानि आरा वली की आरा वली परवत की सबसे उची चोटी कौन सी है माउंट आवो की निकट गुरु सिखर है तो गुरु सिखर आरा वल जहां आज हिमाले परवत खड़ा है वहां किसी समय में टेथिस सागर नामक विसाल भू भाग अथवा भू दोरणी थी दच्छिड पठार के उत्तर की ओर विस्थापन की कारण टेथिस सागर में बल पड़ गए और यह उपर उठ गया जिस से संसार का सबसे उचा परवत हिमाले परवत का निर्माड हुआ तो यह थी परवतों से संबंदित कुछ महत्यपूर और बेहद उपियोगी जानकारिया और भी इसके आगे बढ़ें तो यह थी और भी परवतों के बारे में नील गिरी की पहाडिया जी हां इनके बारे म भी जान लेना बहुत ज़रूरी है नील गिरी की पहाड़ियां कैसे इसको याद करें कुछ महत्रपूर्ण प्रश्न हमारे वीडियोज को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद